स्वागत आप सभी का अपने चैनल अपःया क्लासिस में आज से गाइस हम आपो ऻवर्वाने है वाले हैं ग्लास 12 के पोलिटिकल के लेक्चर्स क्लास 12 की जो पोलिटिकल की हैं वो दो बुक्स हैं जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि जो पहली बुक है वो इंडिया को डिफाइन करती है मतलब politics in India since independence independence इंडिया की जब हुई 15 अगस्ट 1947 को उसके बाद में इंडिया के अंदर क्या क्या major changes आए जैसे कि नहरू जी की leadership शास्त्री जी की leadership उसके बाद में आप देखें इंदरा गंदी जी की leadership उसके अलावा अगर हम बात करें क्या क्या reforms आई जैसे कि मनमौन सिंग जी के अंडर में LPG reforms आई इन सब चीज़ों को हम पढ़ेंगे इस book के अंदर इस book के अंदर एक एक content को लेके इसी तरह से एक एक चीज़ को cover करवाया गया है और हम एक एक चीज़ करके एक एक चीज़ को cover करने की कोशिश करेंगे तो आज हमारा guys सबसे पहला lecture है तो इस lecture के अंदर मैं आपको बता देता हूँ कि मैं क्या क्या करवाने वाला हूँ सबसे पहले अगर आप देखें तो इस book के जो भी contents हैं वो हम आपको दिखा देता हूँ जो सबसे पहला content है वो आप देख सकते हैं आपे challenges of nation building अब guys आपके डिमार्ग में आ रहा होगा कि nation क्या होता है nation, state, country इन सब में क्या difference होता है तो basically अगर हम पहले बात करें country और state की तो state होता है country के एक छोटा सा एक हिस्सा ठीक है जो कि एक अलग government के द्वारा चलता हो लेकिन political के अंदर country होई क्या का जाता है state पर state और nation में थोड़ा से एक difference होता है guys state की अगर हम बात करें हैं तो उसके अंदर एक territory होती है और लोग होते हैं लेकिन जब एक बात आती है nation की तो nation के अंदर क्या होता है उनका एक common welfare होता है ठीक है nation के लिए common welfare होता है सबका milking I hope so guys आपको यह चीज़ समझे माई होगी उसके बाद में अगर हम दूसर topic बात करें तो वो है era of one party dominance one party dominance का मतलब है guys किसी भी एक party का वर्चस होना वर्चस विंदा सेंस की मतलब उसका politically काफे ज़्यादा control होना अब यह बात किसके कर रहा है guys Congress की अब Congress की कौन से लीडर की बात हो रही है यहाँ पे यह बात हो रही है guys नहरूजी के अब नहरूजी के अंडर लीडरिशिप में Congress ने तीन बार free and fair डेमोकरिटिकली elections जीते यहाँ पे manipulation नहीं हुआ है guys manipulation का मतलब है dirty politics नहीं हुई है अगर हम दूसरे शब्दों में अगर इसको बोलें तो यहाँ पे opposition जो party है उन्होंने भी इसको accept किया है कि हाँ यहाँ पे कोई भी manipulation नहीं हुआ है यह एकदम डेमोकरिटिकल ओर्डर से ही follow हुआ है तो उसके बाद लगर तीसरा जो chapter देखें तो वो क्या है politics of planned development planned development का मतलब क्या है कि इंडिया के अंदर आजदी के बाद में एक planning से development चलाएगी मतलब कि हम दो एक bill बनाएंगे जिसके अंदर हम क्या करेंगे कि उसके दो हिस्से करेंगे एक होगा planned और एक होगा unplanned अब planned के अंदर आएगा जैसे कि कोई डेम बनाना है तो वो इस साल से इस साल के बीच में बनाना है जैसे कि ही राकुन डेम वगरा जो बनाए steel plants वगरा लगाए तो यह साब आते थे planned development में अब unplanned के आऊंगे जो भी अचानक से हो अगर कोई calamity हो जाती है जैसे कि flood, drought तो वो साब आएंगे unplanned के अंदर और किस तरह से Soviet Union का जो system था 5 years agenda वाला उसको हमने follow किया और planning commission के अंदर में इसको implement किया तो यह सब चीज़े हमें इसके अंदर देखेंगे कि हमने एक ऐसी approach बनाई कि हम क्या कर सकें एक time बाद में हमारा देश काफे ज़्यादा politically और economically दोनों तरह से free हो जाए अगर हम chapter 4 की बात करें तो वो discuss करता है इंडिया के external relation external relation मतलब की इंडिया के जो आसपरोडोस के देश है जैसे कि पाकिस्तान चाइना भूटान, नेपाल मैमार, बांगलादेश, श्री लंका तो इन से हमार relations कैसे हैं अगर हम सबसे पहले पाकिस्तान की बात करें तो वो कुछ खास अच्छे नहीं है, आप जानते हो 1947 में जब इंडिया आजाद हुआ 15 अगस्त को और 14 अगस्त को पाकिस्तान आजाद हुआ तब से ही हमारी डिस्पिट शीर हो गए कभी इंडिस्ट वोटर को लेके, कभी जुनागड को कभी कश्मीर को लेके तो कभी हैदराबाद को लेके जिसको हमने 1971 में आजादी तो दिला दी पर हमने जितना उसके लिए किया उसने आज तक रिपे उतना कर नहीं पाया वो तो वहाँ पे भी हमारे कुछ खास रिलेशन हो नहीं पाते शिर्डंका के साथ हमारे सिर्फ एक डिस्प्यूट रहा है वो है सिनहलाजवला नहीं है तो इन सब देशों के लिलेटेड हम इसमें पढ़ेंगे उसके बाद में हम बात करें तो वह कहा है चैलेंजस टूर एंड रिस्टोरेशन ओफ दा कॉंग्रेस सिस्टम एक वर्ड आई जो गाईज रजनी कोठारी में हमने कहा था कि जो कॉंग्रेस का जो पूरा का पूरा सिस्टम था मतलग कि जो कॉंग्रेस चली आ रही थी नाइटीन फूर्टी सेवन से ने एरूजी के अंडर में 1964 तक और उसके बाद में दो साल चली शास्त्री जी के अंडर में तो ये जो सिस्टम था पूरा का पूरा इतने वैल प्लेंड तरीके से जिसको कोई आज तक डिफीट नहीं कर पाय था एक टाइम में इंडिया के लिए का जाता था कि हमेशा यहां पे कौन रहेंगे कॉंग्रेस ही रहेगी कभी कोई दूसरी पार्टी आही नहीं पाएगी तो ये वाला जो सिस्टम था वो एक टाइम बाद में तूटता नेजर आया तो उसको व मदद से इन्होंने रिस्टोरेशन की काफी ज्यादा कोशिश की और उसके बाद में डेमोक्रेटिक क्राइसिस आ जाता है डेमोक्रेटिक क्राइसिस का मतलब गईज 1975 में इंद्रा गांदी जी के अंडर में ही क्या होता है कि एक डेमोक्रेटिकली डिसॉडर क्रियेट होता है country के अंदर जिसकी वज़े से emergency period आता है और पूरे देश के अंदर इन्होंने बिना किसी cabinet की मदद किये लिए क्या करते हैं कि प्राइम जो president होता है उनसे emergency article की मदद से पूरे देश के अंदर emergency लागू करवा देते हैं और अपनी मन मर्दी से ही articles में amendment करने लग जाते हैं तो सबसे पहला जो amendment और सबसे जो बड़ा amendment हुआ वो है 42nd amendment जिसको mini constitution कहा जाता है क्योंकि इसमें इतने ज़्यादा changes आए जिसकी वज़े से आने वाले टाइम में काफे इसके अनदर आप चिफ को moment पढ़ोगे N-T-R moments पढ़ोगे जो कि alcohol के लिटेट थ था अंदर प्रदेश में उसके बाद में आप देखो तो आप पढ़ोगे आप नर्मदा बचावा अंदुलन तो ऐसे कही सारे मुमेंट्स पड़ोगे यह तो है गाईज की एक तरह से आप यह भी देखोगे कि कौन से मुमेंट्स पार्टी से सपोर्टेड थे कौन से मुमेंट्स पार्टी से सपोर्टेड नहीं थे उसके बाद में आप देखो कि रिजनल no aspirations original Restaurant aspirations क्या होती है इसके बाद आप देखो कि consensus célation क्या होती है कि कोई भी कर बिदे जैसेstalk Il he आर्टिकल की बात करें तो वो एक पर्टिकुलर रीजन के लिए जैसे कि वो किस से है जम्मू से आज के टाइम वो एक्जिस्ट नहीं कर रहा है पर वो एक रीजिन एस्पिरेशन के लिए जो है तो वो उनके कुछ एस्पिरेशन होती थी उनके कुछ डिमांड होती थी तो उ अगर अगर आप बाई ये बुक के सारे कंटेट समझ गये होंगे इसके बाद में आप देखोएं कि ये बुक के अंदर सबसे पहले एक जो बैक्गराउंड है वो समझने की कोशिश करों अगर हम बैक्गराउंड के बात करें तो इंग्लिश जिनका इस बुक के रिल्टर काफी ज़्यादा बड़ा रोल रहा है तो वो क्या होते हैं वो आते हैं 17th century यानि कि 1600 कुछ कंदर वो वहां की जो क्वीन अलाइजा बैत होती हैं उनसे एक चार्टर लेके आते हैं और कहते हैं कि हाँ सिर्फ इस देश से सिर्फ हम यह हमारे देश सिर्फ हम ही जाएंगे कंपनी की दोरफ से कि जो वहाँ जाके क्या कर सके ट्रेड वगरा कर सकें यह आते हैं ट्रेडर बनके स्पाइसेज वगरा के लिए लेकिन एक ताइम बाद में यह पॉलिटिकल लीडर क्यों बन जाते हैं बड़ा सवाल यह है अब बड़ा सवाल यह इसलिए है क्योंकि ऐसा क्या इंसिडेंस होता है कि वो political leader बनने के लिए एसे इच्छोप हो जाते हैं तो होता है कि यहां पर जब वो आते तो वो एक चीज नोटिस करते हैं कि यहां पर काफे जयादा काफे जादा मिसंडर्स अन्डरस्टरेंडिंग है लोगों के बीच में जो लीडर्स हैं उन सोरी बैटलोब प्लास्टी के अंदर किया उसके बाद है बैटलोब बक्सर के अंदर कासिम वगर जो रूलर्स थे उनके साथ में भी सेम यही चीज सीन इनोंने क्रियेट किया अब काफी जादा यह हिस्ट्री का पार्ट है इसलिए हम इसको स्किप करके अब एक काफी लोंग पिरेट के अंदर लगबक टू अंड्रेड येर्स का जो टाइम पिरेड था उसके अंदर जाके इतना जदे स्ट्रगल देखने के बाद में यह डिसाइड करते हैं कि हां हम इंडिया को छोड़के जा रहे हैं पर्मेनिटली हम इंडिया को पॉलिटिकली एकोनॉमिकली और शोशली और रिलिजिसली हम पूरी तरह से छोड़के जा रहे हमें यहां पे कुछ नहीं लेना देना अब क्या होता है कि जो लोड़ बाउंट बैटन है लोड़ बाउंट बैटन है इंडिया के लास्ट इंग्लिश गवर्णर जनरल या फिर वाइसरोई भी आप कह सकते इनके बाद में एक ही वाइसरोई बने है वो है राजगोपलाचारी जी तो वो इंडिया से बिलोंग करते थे इसलिए यह लास्ट गवर्णर जनरल बोले जाते हैं इंग्लिश हर्स के जो कि इंडिया के अंदर गवर्णर रहे यह 3 जून 1947 को क्या करते हैं एक प्लैन निका जालते हैं कि इंडिया को आजाद किया जाएगा 15 अगस्त 1947 को तो अब जब यह निकल के आती है तो लोग एक्साइटेड वोत थे जो लेकिन जो लीडर्स थे जैसे कि सरदार वल्लाबाई पटेल नहरू जी मादमा गांदी जी यह सब काफे ज्यादा टेंस दो जाते हैं कि उसके बाद क्या होगा अगर यह छोड़ के चलेगे उसके बाद अचानक से क्या होगा हम जिस चीज के लिए पने टाइम से लड़ रहे थी क्या हमारे उपर कोई ओर कंट्रोल कर देगा या कोई पड़ो सी देश हमारे उपर हमला कर देगा टैक कर देगा तो क्या सिच्वे मतलब के में ता वो तोकुड़ों में था प्रिंशली स्टेट जो की मतलब ऐसी स्टेट ती जहां पे कीग रूल करता था लेकिन वह समझता था कि save से खिलाम हैं और उनको by करता उनका वन थार्ड एर्या फान्टा था इंडिया के उत्य stripes यह टोटल थी नंबर में दूसरा जो ही सा था वो था प्रोविंशल इंडिया प्रोविंशल इंडिया का मतलब है गाई कि जोप भी था इंडिया उसके अंदर जितना भी जो एरिया था वो प्रिटीशर्स ने लड़के और जीत की कंट्रॉल किया जैसे की सिराज दुलामीर कासिम को हरा के वहाँ पे उन्होंने बेंगाल का एरिया कंट्रॉल किया सबसे पहले फिर मराठांस से लड़े फिर उनके बाद में सिख्वोर लड़ी तो ऐसे जितने भी यहां पर कंट्रॉल किये ना वो इन्होंने कैसे किये उसके बाद अगर हम बात करें तो यह दोनों चीज़े होगी अब बाद आती है कि प्रिंसले स्टेट्स ने इतने टाइम तक लोयल रहे तो लोयल रहने के लिए उनको या वह पुरी लोयलिटी के साथ में तो एक काम करो तुम या तो इंडिया में चले जाओ या पाकिस्तान में चले जाओ या फिर तुम रह जाओ इंडिपेंडनेंट तो अब इसका मतलब क्या था इंडिया के बटवारा इंडिया के होने वाले अब टुकडे तो एक इंडि कि मुसलिम के जो राइट्स हैं वो सेक्योर नहीं रह पाएंगे एक हिंदू डॉमिनिटिंग कंट्री के अंदर तो यह क्या कहती है पाकिस्तान बना के दूहां में अलग इन 1940 में काफी ज़्यादा पॉपुलर हो जाती है आजगे टाइए में जो पाकिस्तान बंगला देश है वहां पर और कई तो ऐसे थे जैसे कि जम्मू कश्मीर के जो रूलर थे कश्मीर के हरी सिंग वो कहते थे कि हमारा कश्मीरी कल्चर सबसे उपर है और वो रहना चाते थे इंडिपेंडेंट हैदराबाद के जो रूलर थे वो रहना चाते थे इंडिपेंडेंट जो नागड की बात करें तो वो भी इंडिपेंड जाते थे जिनागर गुजरात के अंदर पढ़ता है गया तो यह सारी जो थे वो इसे कि हम रहें तो यह भी कैई से ही आज शॉला हुई आजसे ऐंडिया जातां छहि 1700 कि अंदर गय तो यह सब कोई लेक्चर्स अच्छे लग रहे हैं अगर आपने अभी तक भी कोई तयारी नहीं की है तो आप घबराओ मत गईज आप डेली के स्कूर्स क्रियेट करवाने में मैं आपके हेल्प करूंगा ठीक है गाइस आप सभी कोई लेक्चर अच्छे लगे होंगे प्लीज लाइक इट शेर इट एंड सब्सक्राइब इट